तो हलो नमस्तिया स्नार्गु सश्यकार केंचो नना बिग बॉस अभी नहीं शुरू हो रहा है पीवी वाला बिग बॉस ये जिन्देगी का बिग बॉस शुरू हो गया है सब घर में बैठे हैं लेकिन कुछ लोग हैं जो के उलंगन कर रहे हैं अब हाली में मैहा पर आया दो दिन की चुट्टी के लिए और चुट्टी हो गई मेरी नहीं हम सब की यह करोना कोविड नाइंटीन ने सब की चुट्टी कर दी पहले ऐसा रगा कि फ्लू है खतम हो जाएगा घर चले जाएंगे फिर यह लॉक्डाउन हुआ जब यह लॉक्डाउन हुआ तो मामला बड़ा गंबीर बड़ा सीजिस हो गया है क्योंकि यहां पर पुरा खांदान है पुरा परिवार है हमारी अम्मी है हमारी दो बहने हैं उनके बच्चे हैं और कुछ काम रिलेटिड लोग आये थे जो के अब जाके इस करोना वायरिस कोविड नाइंटीन के अंदर दोस्त बन गए तो यहां पर हमने एक रूल बनाया कि यहां पर जो है वो यहीं पर आएगा और बाहर का कोई नहीं आएगा और अंदर से कोई बाहर नहीं जाएगा तो लेकिन राशन के लिए जाना पड़ता है अब हमने कुछ वेजटिबल के लिए हमारे बहुती अजीज करीवी दोस्तों पास में पांचे किलमेटर दूर एक गांँ वेज़ा राशन करीदे के लिए तो आचकल पुलीस का बहुत ज्यादा पहरा है जो कि बहुत अच्छी बात है बहुत अच्छा काम कर रहे हैं अब पास तो था उनके पास गाड़ी का तो वो गए उनको पुलीस ने रोका तो इन्हों ने क्या किया कि पुलीस व उनको समझ में आ गया कि जो नहीं करना था उन्होंने किया आपर आए उन्होंने ये कहानी बयान की और मैंने उन्हों से कहा कि ये जो कि आपको मना किया गया था करने के लिए वही आपने किया और नहायदी बेवकुफी की चीज़ की दिमाग से निकल गया है और सोचा के बात कर रहा हूं तो मूँ दिखा के बात करूँ जो कि नहीं करना चाहिए था उस वक्त अब जिसको ये बात समझ में नहीं आ रही कि इस को मैं कहां लेके जा रहा हूं वो मेरी बात गोर से सुनें किसी भी बीमारी में रिजल्ट पॉजिटिव होना बहुत दुख दाएक बात है और स्पेशली उस बीमारी का जिसका कोई लाज नहीं है लेकिन किसी पॉजिटिव पेशिंट के दिमाग में एक नेगेटिव थाट आ जाना एक उसका सियम खो देना होग खो देना वो उससे जो पॉजिटिव टेस्टिड पेशिंट है उसके बात ये समझ में आ जाती है कि हमने एतियात नहीं रखा गल्ती हमसे हो गई और जो नेगेटिव है और एतियात नहीं रख रहे हैं वो जल्द पॉजिटिव हो जाएंगे ये गैरिंटी है और फिर अपने पूरे खांदान को ये बिमारी दे देंगे खांदान से महले को महले से शहर को शहर से पुरे हिंदोस्तान को क्या कहा है गवर्मिन को के बाहर मजज जाओ सोशिल कैध्रिंस ना करो यह खाया न दोस्त आरों से ना मिलो आइसलेशन में रहो घर में रहो परिवार के साथ रहो परिवार के साथ बग गुजारो इस सब किस के लिए? उनके लिए? नहीं, हम सब के लिए नमास पढ़ना है घर पे पढ़ो बुझा पाट करनी घर पे करो बश्वर में ये सीखा था कि भगवान हमारे अंदर है तो अगर भगवान के घर जाना अल्ला के घर जाना है परिवार के साथ जाना है तो निकलो भाग मनना तो एक दिन सब को है लेगिन क्या कोई मनना चाता है ये यहाँ पर आके ये बात चेंज कैसे हुई? इंडिया के आवाम को इंडिया के आबादी को कम करना चाहते हो Starting with your own family तुम्हारे बच्चे, तुम्हारे माता-पिता तुम्हारे बुजर्ग जिन्होंने तुम्हें पाल पोस्के बड़ा किया है उनके साथ चुरुआत करोगे अब आब बताओ पुलीस का साथ देना, गवर्मेंट का साथ देना डॉक्टर्स का साथ देना, जो लोग बैंकों में काम करते हैं उनका साथ देना या नहीं अब वो लोग इस बात का जवाब दो जो के गवर्मेंट की बात नहीं सुन रहे कि वो सही है, गलत है correct है wrong है negative सोच रहे हैं या positive सोच रहे हो अगर आपके action सही होते हैं तो यह lockdown अभी तक के खतम हो गया होता और corona virus भी अगर आप ऐसे बाहर नहीं निकलते हैं ग्रूप्स में दोस्तियारों के साथ तो पुलीस वाले आपके पुठों पर डंडा नहीं मारते हैं आपको क्या लग रहा है इसमें के पुलीस वाले को मजा रहा है किसने रोका आपको राशन लेने में जाओ ना किसने रोका है खाने पीने का सावा लेने जाओ घर तुरंत आजाओ पास में जाओ किसने रोखा है, मास पहनो, कलव्स पहनो, अकेले जाओ, गवर्मिन्ट ने ये वादा किया है कि राशन पानी सब को मिलेगा, आपको क्या लगता है कि पुलीस वाले डॉक्टर्स, नर्सिस, जो बैंक में काम कर रहे हैं, उनको करणवारिस नहीं होगा, उनके परिवार पो न रोटने के लिए नहीं, करोना वाइरिस को फैलने से रोकने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि ये बिमारी ऊंच नीच, जातपात, अमीर गरीब, छोटा बड़ा, कम उमर, हम उमर, बड़ी उमर, कुछ नहीं देखती, आप ये पुलीस वालों की ड्यूटी है, वो निभार हैं, और आपकी ड्यूटी सिर्फ इतनी है, कि आप घर पे बैठे हैं, और वो भी आप नहीं देखते हैं, मैं कुछ ऐसे लोगों जानता हूं, जो घर के बाहर कभी नहीं निकलते थे, जब से ये बोला गया है, कि घर से बाहर मत निकलो, उन्हें निकलना शुरू कर दिया है, कम जैसे आप अपने ATM और अपने अकाउंट से पैसे निकल रहे हैं, अपने खाने पीने के लिए, आप उनकी वी जान को खत्रे में दाल रहे हैं, ये कमार है, डॉक्टर आपकी जान बचाने के लिए आए, नर्सस आपकी जान बचाने के लिए आए, और आपने उन पे पत्तर बरसा दिया जो करोना से डिटेक्ट हो रहा है वाह वो हॉस्पिल से भाग रहा है भाग के जाओगे कहां किस और भाग रहे हो जिंदकी के और भाग रहे हैं मौत की और भाग रहे हो अगर ये डॉक्टर तुम्हारे लाज नहीं करते और पुली सडकों पे नहीं होती तो कि दिवार्ट में ये चल रहा है कि हमें नहीं होगा वो हिंदुस्तान के धेर सारे लोगों को लेकर चल बसेंगे देखो मैं उनकी बास समझता हूँ जिनके पास कुछ खाने को नहीं है बच्चों को खिलाने को नहीं है अब उन्हें मैं सलाम करता हूँ क्योंकि वो भी ये जानते है कि परिवार गुजर जाने से बहतर है कि ये बिना खाए पिए ये वक्त गुजर जाए बहुत अच्छा काम हो रहा है और ऐसा लग़ा है कि वाकिए में हिंदुस्तान एक दूसरे से दिल से जोड़ा है लेकिन चंद जोकरों की वज़े से ये बिमारी पहली जा रही है अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो पुलीस के लिए आक्शन ऐसे नहीं होते अगर आपके आक्शन ऐसे नहीं होते तो हजारों पुलीस वालों को हजारों डॉक्टर्स को नर्सिस को और आवाम को करोना वायरिस नहीं होता इतने लोगों काम तमाम नहीं होता और अभी तक हम सब वापस से काम पे लग गए होते हैं चाइना से शुरू हुआ है चाइना में कब का खता हो गया लेकिन इन चंद लोगों की वज़े से पूरा हिंदुस्तान एक लंबे समय के लिए घर पे बैठेगा मान लिया है बड़े तकत वर वाप बड़े भादुर वाप कि इतने भादुर इतने तकत वर वाप कि आप अपने परिवार वनों को कांदा दोगे उतकी अर्ति उठाओगे इतना जिगर है आप अपने परिवार के लोगों पे इननिल्ला है और राम नाम सकते हैं पढ़ना चाहते हो हर बात के दो पहलू होते हैं इसके भी दोई हैं एक पहलू यह है कि हम सब रहें दूसरा पहलू यह है कि कोई ना रहे है आप रिसाइड करो और सब शुक्रियादा करो पुलीस फोस का डॉक्टर्स का नर्सिस का जो लोग बैंक में काम करते हैं उनका रिस्पेक्ट करो उनको जिनको हुआ है और एतियात रखो कि ये आगे ना फैले और दुआ करो कि वो नौबत ना आए जहाँ पर आपको समझाने के लिए मिलिटरी बुलाई जाए सन्देवाद